Hello everyone, Welcome back to my channel तो फ्रेंड जैसे है कि आप सभी को पता है, mango का season चल रहा है तो आज हम बनाने वाले mango jam तो उसके लिए मैंने यहां दो तरीके के आम लिये हैं एक जो yellow color का मीठा आम होता है और जो एक green color का हलका सा खटा आम होता है वो तो यह आम बैसे तो दोनों ही मीठे हैं पर जो green वाला आम हे वो हलका सा खटा भी है क्योंकि उसमें हलका सा कच्छा बने तो हलका सा खटा बन भी उसमें आएगा हम यहां दोनों आमों को लेंगे उसके साथ हम जैम बनाएंगे क्योंकि खटा मीठा जैम बनके जो रेडी होगा वो हमारे दोनों आमों की हल्प से ही होगा अगर आप मीठा मीठा बनाओगे न तो जादा मज़ा नहीं आएगा तॉनों को mix करके बनाएए खटाँ मीधा बनाएगे तो आपको क्या करना इसका pulp निकालना है यानिके इसको mix के में पीस लेना है तो यहां मैं दौनोंamat की गूदा है उसको निकौल दोंगई यानिके जो हम इसके छेल को हटा करके इसकी प्यूWait तैयार कर लेंगे तो मिक्सर में ढाल करके इसकी प्यूरी तैयार कर लीजेंगे इसकी प्यूरी को देख लीजये ते त्यार कर दिया है अब जाग Change and बनाना है उसमें आपको ाक्तेन रख ना है कर सब और जबिद्से अच्छा वाला पल्प हो सब और जो अच्छां वाला पल्प है वह नीची पोरी कि आशावर्म भी होह ना है आप देख सकते हो मैंने पूरा स्वतने कर लिया चितने सब्लाइब कर दोसके tilesme यानि कि जो इसमें हलके से धागे-धागे होते हैं, वो उपर जुग गए हैं, और बाकी का जो अच्छा वाला पल्प है, वो पूरा नीचे आ गया है, अब हम इसे गरम करने रखेंगे, क्योंकि हम इसका जैम बनाएंगे, तो हम इसको अच्छा थिक बनाना होगा, तो अब इसे बॉइल करने के लिए रख दीजे, यह अच्छा गरम करना है, हमको आप देख सकते हो, कितना कितना क्लियर है, इसमें कुछ भी नहीं है, एकदम नीट एंड क्लियर है, बहुत अच्छा आपका मैंगो पल्प है, अब हम इसे अच्छे से गरम करेंगे, इसको ठिक करना है, ताकि जो आपका जैम है, वो बहुत ही जादा अच्छा बने, तो मार्केट से जैम आप काफी जादा महंगा खरीद के लाते हो, बस 20 या 30 रुपे में आपका जैम है, वो घर पे बन करके रेडी हो जाएगा, क्योंकि मोस्ली 40 रुपीस केजी जो है, आम चल रहे हैं, त होता है, तो सिर्फ मैंगो लाएगे और मैंगो जैम बनाएगे, तो मैंने यहाँ पर एक कप शुगर का इस्तमाल किया है, यहाँ पर दो आम लिए हैं, क्योंकि एक मेरा खटा था, यहाँ एक कप शुगर का यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही जादा अच्छा आपका मैंगो जैम बनकर के एक चिनी को हम हमारे आम के साथ ूबोने देगे एक सोने देंगे और उसी में उसे पकने देंगे उसे क्या होगा ना आपको जो जेम है बहुत ही अच्छा बनकर के ड्यों गद बहुत zijn नीठा भी बनेगा बहुत खटा भी बनेगा साथ में एक अलग फ्लेवर आएगा तब देख सकते हो इसे पकने में एट लिस्ट थर्टी मिनिट तो लगते हैं तो मैंने या जैम को पकाते पकाते 15-20 मिनट हो चुके हैं तो इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो काफी कम हो चुके औ संब्सकान बहुत ब्लिट में लगत लिए या तो आप देख सकते हो यहां मेरा मेंगो का पल्प है और भी ज्यादा ठीक हो गगे तो इसको इसी तरीके से कंटीनीो कीजिए आप यानी कि इसको लगा तार चलाते रहिए तो आप देख सकते हो, यहां मेरा जो मैंगो का पल्प है, और भी ज्यादा थिक हो गया है, यह अब जमने की कंसिस्टेंसी में आ चुका है, तो मैंने यहां पर एक चमज घी डाला है, घी से क्या होगा ना, इसमें मॉस्चुराइजर जो है बना रहेगा, साथ की साथ आपकी चिकनाहट बनी रहेगी, आपका जो फ्लेवर है, वो भी बहुत अच्छा मिलेगा, अगर आप घी यूज नहीं करना जाते हैं, तो कोई बात नहीं, आप यहां एक चमज ऑईल का यूज कर सकते हैं, नॉन फ्लेवर कोई भी ऑईल यूज कर सकते हैं, अब हम इसे भी यहां तब यह आप देखेंगे कि जो मैंगो को पाप जैम है, वो और भी जादा धीरे-धीरे करके ठिक होने लगा है, आप अपने हाथ पर एक वर से चेक कर सकते हैं, अगर यह अच्छे से जो है रबड की तरह खिच रहा है, यान कि आपका जैम बिल्कुल रेडी है, यहां मैंन जो जैम है, वो कितनी एजीली अच्छे से निकल रहा है, और कितनी थिक कंसिस्टेंसी इसकी बन करके रेडी होई है, बहुत अच्छा आपका जैम यहां बन करके रेडी हो चुका है, मैंने इसको बरतन में टांसफर कर लिया, आप इसे ब्रेड के साथ खा सकते हो, रोटी क जादा है, क्योंकि अपने घर में बनाया है, बहुत ही ज़दा टेस्टी है, क्योंकि अपने खुद बनाया है, तो आब देख सकते हैं हमारा जैम कितना अच्छा बन कर यहां रेडी हो चुका है, कितना जादा कलीर है, यह जिस तरीके से मार्केट में आता, बिलकुल वैसा या जैंबन के रैडी हुआ है तो प्रेस आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी मुझे कॉमेंट करके जरूर बताएगा शाथ में चैनल को लाइक कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिये सब्सक्राइब की साथ में जो बैल आइकन है उसको प्रेस जरूर कीजिए उससे आपको हमारे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद